हेलो दोस्तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि कौन सा स्टॉक का प्राइज इंक्रीज या डिक्रीज होने वाला है तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं तो दोस्तो आज भी और इस वीडियो में भी मैं आपको एक ही चीज बोलूँगा कि नहीं है उनको खरीदना नहीं नहीं लेना है जिनके पास है मैं पहले ही बता देता हूं आप लोगों को डिसीजन लेना है क्योंकि येस बैंक का प्राइस काफी ज्यादा गिर चुका है और अब भी भी बहुत ज्यादा मिन्स बहुत ज्यादा गिरने वाला ठीक है तो जिनके पास써 भी है बेस्ट के निकल जाया है ठीक है तो यही एक निउस है जिनके वजह से यह और भी तबाही मचने वाली है तो एक चीज़ में आपको बताना चाहता हूं कि यह को अगर निफ्टी 50 से हटा दिया जाएगा तो उसका वेल्यू जो है वो डिक्रीस हो जाएगा क्योंकि आपको पता है कि जितने भी निफ्टी 50 में स्टॉक रहते हैं वह ब्लू चिप जो है माने जाते हैं अकॉर्डिंग टू आस जो भी हो उनको ब्लू चिप और अच्छे स अच्छे कंपनी जो है माना जाता है लेकिन दोस्तों ॉब क्या है कि येस बैंक को हटाया जा रहा है वहां से कहां से निफ्टी 50 से और जब हटाया जाएगा तो दोस्तों उसमें और भी तेजी से गिरावट आएगा और येस बैंक जो है अब वो quality वाला stock नहीं रहा quantity वाला stock बन चुका है पोटफोलियो में भी जहां के देख सकते हैं कि आपके पास भी बहुत ज़्यादा और अच्छे-चे quantity खरीद के रखें कुछ लोग ऐसे हैं 500, 1000, 2000, 3000 quantity ऐसे average करकर के रखें क्या है आपने कभी सोचा हमने क्या हमें खरीदना क्या है quantity या quality वाले business खरीदना है लेकिन हमने क्या खरीद लिया quantity ठीक है तो ऐसे चीजों से side रहना चीए ठीक है और दोस्तो मिलते हैं साम को मैं बताने वाला हूँ result कि कौन सा वीडियो में कितना profit हुआ है तो उसको मस मिस कर दीजेगा